Hey guys, welcome back to channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब सेफ होकर। आज के हम Numericals वाले यहाँ पे जो सीरीज चल रही है class 11th की Physics की, उसमें हम जो चैप्टर करने जा रहे हैं वो चैप्टर करने जा रहे हैं mechanical properties of fluid. और ये जो चैप्टर है काफ़ी ज़्यादा इस समय ट्रेंडिंग में, आप में से काफ़ी लोग इसकी 20 मिनट revision सीरीज देख रहे हो। तो मैंने यहाँ पे सोचा कि फटाफट से ये जो फ्री हम न्यूमेरिकल सीरीज आपके लिए लेके आए जिसमें आपको PDF वगैरह सब कुछ फ्री मिलता है हमारे ऐप के ऊपर और हमारी वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पे जितना भी लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपको इसकी PDF वगैरह पे एक्सेस करनी है। English World आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो Google Play Store से। जो पूरा प्रोसेस है इन नोट्स को बिल्कुल फ्री में एक्सेस करने का वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। बाकी जो वेबसाइट हमारी लॉन्च होने वाली है उसका लिंक यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा जैसे ही लॉन्च हो जाती है, और वो आप वहाँ पे भी जाके आप उन नोट्स को एक्सेस कर सकते हो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। अगर आपने अभी तक English World के Instagram को फॉलो नहीं किया तो फटाफट English World के Instagram को फॉलो करो और साथ साथ मेरे Instagram को भी आप फॉलो कर सकते हो। दोनों का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फटाफट जाके फॉलो मारो। Without any further ado guys इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे है वो है the cross section of two pistons in a hydraulic lift are 100 centimetre square as well as 800 centimetre square. दो आपको यहाँ पे क्रॉस सेक्शन एरिया दे रखे हैं, 100 सेंटीमीटर स्क्वायर और 800 सेंटीमीटर स्क्वायर के respectively. What is the minimum force required to lift 5000 KG of weight on the large piston? ठीक है, इन किलो न्यूटन्स में बताना है कि भाई 5000 किलो वेट को हमें यहाँ पे मिनिमम फोर्स कितना चाहिए इसको उठाने के लिए लार्ज पिस्टन के ऊपर, लार्ज पिस्टन सरफेस के ऊपर। ठीक है, तो फटाफट इस वीडियो को पॉज करो और एक बार खुद ट्राई करने की कोशिश करो, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूँ। आई होप कि आपने अभी तक इसका सॉल्यूशन कर लिया हो। सीधी सी बात है, अगर आपको पता है यहाँ पे वाली बात, as we know F one A one is equals to F two A two, ये आप बहुत अच्छे से इस फॉर्मूले को जानते हो, इस इक्वेशन को जानते हो, तो इसी फॉर्मूले इसी इक्वेशन का यहाँ पे आपका यूज होना है एंड बहुत ही आसान से बस आपको वैल्यूज पुट करनी है और आपका यहाँ पे आंसर निकल के आ जाएगा। यहाँ पे लार्ज पिस्टन सरफेस वाले एरिया पे हमने यहाँ पे फाइव थाउजेंड किलो वेट रख रखा है, तो यहाँ से इसको उठाना तो मिनिमम फोर्स जो लगेगा वो आप किस पे लगाओगे, जो स्मॉल सरफेस एरिया मतलब एफ वन जो आप फोर्स लगाओगे, आपको यहाँ पे एफ वन की वैल्यू निकालनी है बेसिकली। तो एफ वन की वैल्यू निकालने की कोशिश करोगे तो जो वैल्यू निकल के आएगी F two A two upon A one निकल के आएगी। तो यहाँ पे अगर आपको एफ वन की वैल्यू निकालनी है तो F one is equals to F two कितना जो आपका वेट है वहाँ पे गिवन है फाइव थाउजेंड, वहाँ वेट गिवन है तो फाइव थाउजेंड इंटू जी, मतलब एक तरीके से एम जी गिवन है आपको, तो five thousand into G that is nine point eight आपका वेट हो गया, into A two upon A one. What is A two? A two is eight hundred and what is A one? A one is आपका हंड्रेड गिवन है आपके क्वेश्चन के अंदर, देख सकते हो आप यहाँ पे आपको जो ए टू गिवन है वो एट हंड्रेड है और ए वन गिवन है हंड्रेड है, बाकी जो वेट है आपको फाइव हंड्रेड किलोग्राम से रखा है, किलोग्राम वेट, तो उसको मैंने यहाँ पे five thousand into nine point eight कर लिया। इसको फटाफट से अगर आप सॉल्व करने की कोशिश करोगे यहाँ से कट आउट हो जाएगा एंड जो आपका फाइनल निकल के आंसर आएगा तो यहाँ पे five thousand into nine point eight into eight, आप इसको जैसे ही सॉल्व करोगे एट फाइव ज़ा फोर्टी एंड ये एक ज़ीरो यहाँ पे नाइन पॉइंट एट, जब इसको आप सॉल्व कर रहे होगे तो आपको जो आंसर निकल के आ रहा होगा वो निकल के आ रहा होगा यहाँ पे three nine two zero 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 newtons. तो यहाँ पे आपका जो आंसर निकल के आएगा वो ये निकल के आएगा फोर्स का, और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी। एंड यहाँ पे अगर ये मैंने यहाँ पे न्यूटन्स में निकाला है, इसको जैसे आप किलो न्यूटन्स में कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे तो आपका आंसर 392 किलो न्यूटन्स आ जाएगा फोर्स का, और जो आपको आई थिंक वैल्यू दे रखा है ये रहा 392, जो कि आपका ए ऑप्शन हो गया। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन आपको 21 रिवीजन सीरीज अगर आप देख के आओगे तो एफ वन ए वन और equals to F two A two आपको नहीं पता तो मुझे बहुत दुख है इस बात का, बट आपको पता होनी चाहिए। और आपको मैं 21 रिवीजन सीरीज में बताया था, तो सीधा आप यहाँ पे एफ वन की वैल्यू निकालनी है, सारी वैल्यूज पुट करनी है और आंसर आपका आ जाएगा। तो विदाउट एनी फर्दर ड्यू अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है कि at critical temperature the surface tension of a liquid becomes. भाई क्रिटिकल टेम्परेचर पे जो सरफेस टेंशन है लिक्विड का वो क्या हो जाता है? सीधी सी बात है, आपको अगर मैं सरफेस टेंशन की बात, बात करूँ, जो सरफेस टेंशन है, जो सरफेस टेंशन है वो क्या होता है, वो आपका डिक्रीज होता है विद इंक्रीज इन टेम्परेचर, ठीक है। वो मेरे डिक्रीज होता है अगर हम यहाँ पे इंक्रीज करते हैं टेम्परेचर को, ठीक है। अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो हमारा सरफेस टेंशन है वो डिक्रीज होता है। बट अगर मैं बात करूँ यहाँ पे क्रिटिकल टेम्परेचर भी, क्रिटिकल टेम्परेचर की, तो at critical temperature, at critical temperature अगर आपको ये बात नहीं पता तो मैं आपको बता रहा हूँ, एट क्रिटिकल टेम्परेचर जो हमारा सरफेस टेंशन है वो हमारा जीरो हो जाता है, ठीक है। तो क्रिटिकल टेम्परेचर पे आपको सरफेस टेंशन है वो आपको जीरो हो जाता है। तो इस टाइप के थ्योरेटिकल सवाल आपके, आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो आपको अगर आपको ये वाली चीज़ पता होगी, कंसेप्ट पता होगा, तो आप यहाँ पे इसको सॉल्व आसानी से कर पाओगे। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता जा रहा है सरफेस टेंशन डिक्रीज होता जा रहा है और वो डिक्रीज होते होते यहाँ पे जीरो हो जाएगा एट क्रिटिकल टेम्परेचर। जब भी आपसे क्रिटिकल टेम्परेचर पे पूछे आपका सरफेस टेंशन ऑफ लिक्विड, तो आप यहाँ पे जीरो मार्क आउट करके आओ, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दे रखा है, two soap bubbles of radii R one and R two equals, यहाँ पे आपके आपकी रेडियस दे रखी है यहाँ पे six centimetre as well as eight centimetre are touching each other over a common surface S one S two. जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे दो यहाँ पे बबल्स है, सोप बबल्स है, यहाँ पे common surface S one S two पे यहाँ पे टच कर रहे हैं, इनकी radius six centimetre and eight centimetre दे रखी है। तो जहाँ पे common surface S one S two पे यहाँ पे टच कर रहे हैं उसकी आपको यहाँ पे रेडियस बतानी है कि वहाँ पे उसकी रेडियस क्या है। तो यहाँ पे दो सोप बबल्स की आपको रेडियस दे रखी है six centimetre and eight centimetre, जो कि यहाँ पे टच कर रहे हैं common surface S one S two पे, जिसकी आपको रेडियस बतानी है कितनी है। तो ये आपको सॉल्व करना है, फटाफट से वीडियो पॉज करो और इसका आंसर बताने की कोशिश करो। आई होप कि आपने अभी तक इसका आंसर निकाल लिया होगा। एंड मैंने आपको हमेशा कोशिश करी Numericals वाली सीरीज के अंदर मैं आपको ट्रिक्स जैसी जितनी ज़्यादा मैं ट्रिक्स बता सकूँ, जितने ज़्यादा फॉर्मुलेज बता सकूँ कि आप इस, इस वाले इस टाइप के जैसी क्वेश्चन आए जहाँ पे आपको दो सोप बबल्स बता रहे हैं और एक कॉमन सरफेस एरिया में टच कर रहे हैं और फिर आपसे उसकी रेडियस पूछ रहा है, आपकी कॉमन रेडियस पूछ रहा है, तो आपको उस टाइप के क्वेश्चन में एक बहुत आसान सा फॉर्मूला, एक रिलेशन है जो कि आपको यहाँ पे, तो फटाफट से अपने फॉर्मूला बुक में लिख लो वाला रिलेशन जिसमें आपको बताया है, वाले फॉर्मूले फॉर्मूला बुक पे लिखते जाओ जो आपको लगता है कि आपके वाले क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे और वाले फॉर्मूले उन क्वेश्चन में आपके यूज हो रहे हैं, आप उसको एक अलग फॉर्मूला बुक बना लो। तो इन टाइप के क्वेश्चन में आपको एक रिलेशन बनता है कॉमन आर, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपका रेडियस का, उस टाइप के क्वेश्चन में आपका बनेगा R one R two upon R two minus R one, ठीक है। ये आपका एक कॉमन यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन बनता है इन टाइप के क्वेश्चंस का। तो अगर आपको नहीं पता है रिलेशन तो फटाफट से आप इस रिलेशन को याद करो एंड इस रिलेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे अगर आप इसको वैल्यूज पुट करोगे, what is R one, R one is six into eight upon eight minus six, six eight ज़ा forty eight upon six, eight minus six is two, two two ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, दैट इज आंसर आ जाएगा आपका ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर्स। तो यहाँ पे जो आपकी रेडियस पूछी है वो ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर्स आ जाएगी। तो अगर आप में से काफ़ी लोग को ये वाला रिलेशन नहीं पता तो मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप इस रिलेशन को याद कर लो, है ना। बाकी कंसेप्ट से चलना तो वैसे भी चल सकते हो, बट यहाँ पे इस रिलेशन को अगर इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इसको याद कर सकते हो। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, excess pressure inside a spherical drop of water is four times that of another drop. ठीक है, आपसे एक्सेस प्रेशर दे रखा है स्फेरिकल ड्रॉप का जो कि चार गुना ज्यादा है एक दूसरी ड्रॉप के कंपैरिजन में। आपको इनके मास के रेशियोज बताने हैं कि कितने हैं। ठीक है, मास के रेशियो बताने हैं आपको इसके कितने हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ, आपको बहुत एक इंपॉर्टेंट एक्सेस प्रेशर का आपको फॉर्मूला पता होगा। अगर आपको एक्सेस प्रेशर का फॉर्मूला नहीं पता, एक्सेस प्रेशर अगर मैं बात करूँ inside inside spherical drop, inside spherical drop, जिसका जो आपका फॉर्मूला होता है P is equals to होता है टू एस अपॉन आर. ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है एक्सेस प्रेशर का, जो कि मैंने आपको उसमें बताया होगा। ठीक है, अगर नहीं आपको पता तो आप इसको यहाँ से याद कर सकते हो। एक्सेस प्रेशर का ये फॉर्मूला होता है। आपके पास यहाँ पे दो ड्रॉप्स हैं तो आप इन दोनों का एक रेशियो निकाल लोगे। पहले पी वन अगर मैं निकालना चाहूँ तो पी वन कितना है, पी वन निकालते हैं फटाफट से पहले। तो पी वन कितना है आपका टू, तो यहाँ पे इसको टी कंसिडर कर लेता हूँ, two T upon R one. ठीक है, और आपका पी टू कितना है, that is two T upon R two. ठीक है, और आपको पता है जो यहाँ पे एक्सेस प्रेशर ऑफ वन है वो आपका फोर टाइम्स है as excess pressure of two, तो मतलब पी वन मतलब two T upon R one is equal to four times of two T upon R two. ठीक है, समझ गए वाली बात, बहुत आसान सी चीज़ है। तो यहाँ से जैसे आप इसको वैल्यूज आपके आंसर निकालना चाहोगे तो आपकी जो आर वन आ जाएगी वो आपकी, मतलब जो आपकी are to आ जाएगी वो आपकी आ जाएगी four times of R one. ठीक है, आपको यहाँ पे पता लग गई भाई रेडियस ऑफ टू जो है वो four times of R one है। जनरल सी क्वेश्चन है, आपने यहाँ पे इस फॉर्मूले के दोनों, दोनों वैल्यू दोनों आपने जो यहाँ पे आपके बोलते हैं ड्रॉप्स हैं उन दोनों के लिए आपने अलग अलग यहाँ पे एक्सेस प्रेशर निकाला, मतलब एक्सेस प्रेशर की क्वेश्चन लिखी, दोनों को इक्वेट किया जो फोर टाइम्स आपको क्वेश्चन में दे रखा है। यहाँ से आपको रेडियस का रिलेशन इनका पता लग गया। अब आपको क्या करना है, इनके मास का रेशियो निकालना है। आपको पता है density is equals to mass upon volume, बहुत अच्छी से भली बात है, आप जानते हो उस चीज़ को। तो क्या करना है आपको, बस इन दोनों का मास का रेशियो करना है। तो M one upon M two, जैसे आप इसको इक्वेट करोगे इस ऊपर वाली density is equal to mass upon volume के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, तो यहाँ हो जाएगा volume one rho upon volume two rho. ठीक है, समझ गए ये बात। इसको जैसे आप इसको आगे सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो आपका जो वॉल्यूम होता है वो होता है four by three pi R one cube हो जाएगा into rho upon four by three pi R two cube हो जाएगा इंटू रो। ठीक है, और जैसे आप इसको सॉल्व करोगे M one upon M two करके, यहाँ पे आपकी values four by three pi और ये आपका फोर बाई थ्री पाई यहाँ पे आपस में कट जाएगा। सिमिलरली रो भी आपके आपस में कट जाएगा। और आपको पता है जो are to है वो four times of R one है, तो जैसे आप इसको यहाँ पे लिखने की कोशिश करोगे तो ये तो आपस में सब कट जाएगा ऐसे करके, और ये कट जाएगा, मतलब R one cube upon R two का क्यूब, are to क्या है फोर टाइम्स ऑफ आर वन, तो फोर आर वन का क्यूब करोगे that is sixty four R one cube इसको यहाँ पे कट आउट करोगे और आपको यहाँ पे इसको यहाँ लिखना चाहूँ अगर मैं, तो यहाँ पे अगर आपका जो फाइनल वैल्यू आएगा M one upon M two का वो आ जाएगा one upon sixty four. I hope कि आपको ये आंसर भी, ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आ गया, इसका सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया। जो उसका आंसर है आपका गिवन है वन रेशियो सिक्सटी फोर, जो कि डी ऑप्शन है। तो पहले आपने एक्सेस प्रेशर यहाँ पे निकाला, दोनों को, दोनों को इक्वेशन को इक्वेट किया, रेडियस की आप इक्वेशन निकाल दी, उसके बाद density equal to mass upon volume formula use किया, उनको आपस में रेशियो किया और वहाँ से मास आपने निकाला, तो that is one upon sixty four M one upon M two का रेशियो। आई होप कि क्वेश्चन समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है कि pressure at a point inside a liquid does not depend on. तो आपको पता होना चाहिए pressure on at a point inside a liquid आपके किस किस चीज़ पे डिपेंड करता है, जब भी आप दिखा पाओगे कि भाई कौन, कौन सी चीज़ इन पर नहीं डिपेंड करता। नेचर ऑफ द लिक्विड पे डिपेंड करता है आपका, depth of the point below the surface of the liquid, ये भी इस पे भी डिपेंड करता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे भी डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड नहीं करता, it is independent of, independent of amount, amount of the amount of the liquid and the shape of the container, shape of the container. इस पे यहाँ पे इन दो चीज़ों पे यहाँ पे डिपेंड नहीं करता आपका तो सॉल्यूशन भी एक तरीके से ये आपका pressure at a point inside a liquid इस पे डिपेंड नहीं करता। तो शेप ऑफ द कंटेनर आपका आंसर हो गया। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे कि किस चीज़ पे डिपेंड करता है और किस चीज़ पे डिपेंड नहीं करता। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे पूछता है, in old age arteries carrying blood in the human body becomes narrow resulting in an increase in the blood pressure. तो ये किस यहाँ पे चीज़ को यहाँ पे फॉलो कर रहा है, ये किसकी वजह से यहाँ पे हो रहा है, Pascal's law, Stokes law, Bernoulli's principle, Archimedes principle, किसकी वजह से हो रहा है। तो अगर मैं आपको इसका आंसर बताना चाहूँ, एक बार पॉज करके खुद सोचो। ओके, तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा वो होगा बर्नौलीज थ्योरम, क्योंकि यहाँ पे अकॉर्डिंग टू, अगर मैं बात करूँ बर्नौलीज थ्योरम के अकॉर्डिंग, बर्नौलीज थ्योरम यहाँ पे क्या कहती है, बर्नौलीज थ्योरम की इक्वेशन के अकॉर्डिंग, जो कि बर्नौलीज थ्योरम की इक्वेशन आपको ऑलरेडी पता है, that is P plus half into rho V square equals to यहाँ पे कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये बर्नौलीज थ्योरम क्या कहती है, जैसे जैसे आप यहाँ पे वेलोसिटी डिक्रीज करोगे तो प्रेशर यहाँ पे इंक्रीज होता जाता है, ठीक है। वेलोसिटी डिक्रीज करने में प्रेशर इंक्रीज होएगा। और अगर मैं आपको इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी के अकॉर्डिंग देखूँ तो अगर एरिया यहाँ पे कम होता है तो यहाँ पे वेलोसिटी इंक्रीज होती है, एरिया कम होने में जो वेलोसिटी होती है वो इंक्रीज होती है। मतलब अगर यहाँ पे जो ब्लड होगा वो अगर आपका नैरो आर्टरी से एक बिगर मतलब लार्जर ल्यूमन की आर्टरी पे जाएगा तो उसकी जो वेलोसिटी होगी वो डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे एरिया बढ़ गया तो आपकी वेलोसिटी डिक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पे इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी और बर्नौलीज थ्योरम को मिला के सीधी सी बात यही है कि अगर आपका यहाँ पे आपका जो नैरो होता है, यहाँ पे ब्लड वेसल जो आपकी नैरो होंगी, जैसे आर्टरीज हैं वो नैरो होंगी, तो डेफिनेटली यहाँ पे ब्लड प्रेशर में इंक्रीज हो जाएगा। मैंने आपको दोनों क्वेश्चन अच्छे समझा दिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका है कि solid sphere falls with a terminal velocity V in the air. तो यहाँ पे सॉलिड स्फीयर को हमने यहाँ पे नीचे फॉल कराया और वहाँ पे टर्मिनल वेलोसिटी वी लग रही है उस पर, मतलब उसके साथ वहाँ पे फॉल कर रहा है। तो यहाँ पे अगर इसी सॉलिड स्फीयर को मैं वैक्यूम में फॉल कराऊँ तो यहाँ पे क्या होगा टर्मिनल वेलोसिटी पे अगर, तो ये तो बहुत ही आसान सा, बहुत ही बहुत ही अच्छा बेसिक सा सवाल है। आई होप कि आपको आता होगा। बहुत आसान है कि यहाँ पे स्फेयर जो होता है कभी भी टर्मिनल वेलोसिटी को वैक्यूम में यहाँ पे अटेन करेगा ही नहीं। इसका आंसर डी, क्योंकि यहाँ पे वैक्यूम में कोई भी विस्कस फोर्स नहीं लग रहा है स्फेयर के ऊपर। तो यहाँ पे जो स्फेयर है वो अंडर ग्रेविटी यहाँ पे फॉल कर रहा है, तो कोई विस्कस फोर्स यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है और यहाँ पे स्फेयर जो है अंडर ग्रेविटी से फॉल कर रहा है, तो कोई कभी जो स्फेयर है वो टर्मिनल वेलोसिटी यहाँ पे अटेन कर ही नहीं पाएगा। तो इसका ये बहुत ही बेसिक से सवाल था। जब भी आपसे वैक्यूम से रिलेटेड सवाल पूछे तो आप फटाफट से कि नेवर अटेन्स टर्मिनल वेलोसिटी मार के आ जाओ। तो यहाँ पे अगला बहुत ही छोटा सा बेसिक एक और सवाल है, rain drops are in spherical shape due to. बहुत ही प्रैक्टिकल सवाल है कि भाई जो रेन ड्रॉप्स होती हैं वो स्फेरिकल शेप में ही आपसे ऊपर से क्यों आपको गिरती हुई दिखती हैं, किसकी वजह से होता है। काफ़ी लोग ए और बी मान के ना आ जाएँ, इसको डी ऑप्शन मार के ना आ जाए। ये सिर्फ और सिर्फ सरफेस टेंशन की वजह से होता है, क्योंकि सरफेस टेंशन जो होता है they tend to decrease the area the area of the drop of the drop, या फिर मैं कह सकता हूँ उसका एरिया को मिनिमम बनाने की कोशिश करता है कि मिनिमम एरिया हो ड्रॉप का यहाँ पे गिरते हुए, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे सरफेस टेंशन की वजह से यहाँ पे जो रेन ड्रॉप्स होती है वो स्फेरिकल शेप में हो जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, तो यहाँ पे यूट्यूब वाले क्वेश्चन से बहुत ही एक सिमिलर पैटर्न होता है इनको टाइप के क्वेश्चंस का। क्वेश्चन है U tube contains water and methylated spirit separated by mercury, तो mercury columns in the two arms are at the same level. तो बस यहाँ पे आपका क्वेश्चन खत्म कर दिया इसी बात पे, सेम लेवल बोल के। फिर ten centimetre of water in one arm and twelve point five centimetre of in the other as shown in the figure. तो रिलेटिव डेंसिटी बतानी मुझे स्पिरिट की कितनी है, ठीक है। ये और यहाँ पे दे रखा है स्पिरिट और मरकरी सेम लेवल पे। तो अगर यहाँ पे सेम लेवल पे यहाँ पे अगर मैं लिखना चाहूँ कि as the mercury columns, as the mercury columns in the two arms of the U tube, of U tube, आप यूट्यूब पे देख रहे हो मेरे को एक तरीके से, आर एट सेम लेवल, जैसे ही सेम लेवल पे तो क्या होएगा, जो प्रेशर होएगा, जो प्रेशर होएगा ड्यू टू वाटर, एक तरफ वाटर है और जो प्रेशर होएगा दूसरी तरफ क्या है, स्पिरिट है, तो pressure due to spirit column यहाँ पे इक्वल हो जाएगा pressure due to water. I hope की चीज़ समझ में आ गई होगी। जैसे ही आप इसको वैल्यू पुट कर रहे हो प्रेशर क्या होता है, तो यहाँ पे रो जी एच, रो जी एच, ये हो जाएगा स्पिरिट के लिए, ठीक है। इसको आप कट आउट कर दोगे यहाँ से, तो यहाँ से आप रिलेटिव डेंसिटी की वैल्यू निकालने की कोशिश करोगे तो, तो rho S upon rho water is equals to H W upon H S, और वैल्यू पुट करोगे टेन सेंटीमीटर्स अपॉन ये कितना दे रखा है आपको ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स, इसको जैसे ही कैलकुलेट करोगे इसका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट एट, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी। बस आपको यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे सेम लेवल पे बात करें तो आपका आंसर यहाँ पे आ गया जीरो पॉइंट एट। जैसे ही आपसे सेम लेवल पे पूछे आपको pressure due to water, pressure due to spirit column same कर देना है, rho G H equal to rho G H. आपको क्या करना है, रिलेटिव डेंसिटी निकालनी है, मतलब rho S upon rho W की आपको वैल्यू निकालनी है, जो कि एच, एच मतलब हाइट ऑफ वाटर जितना आपका है उसमें आपको वैल्यू गिवन है क्वेश्चन में टेन और ट्वेल्व पॉइंट फाइव, उसकी स्पिरिट की, दोनों को इक्वेट, दोनों को डिवाइड कर दो, जीरो पॉइंट एट आपका आंसर आ गया रिलेटिव डेंसिटी का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है angle of contact of liquid with a solid depends on. बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेसिक सवाल, जस्ट इसको याद कर लो कि angle of contact of liquid and solid किस पे डिपेंड करता है। Angle of contact of liquid with a solid depends on, किस पे डिपेंड करता है यहाँ पे लिक्विड का कॉन्टैक्ट विद सॉलिड, जो डिपेंड करता है ये करता है आपका सॉलिड एंड लिक्विड ओनली, इन्हीं पे डिपेंड करता है। सॉलिड ओनली ना ना सॉलिड ओनली ना लिक्विड ओनली ना orientation of solid surface, both solid and liquid only पे डिपेंड करता है, क्योंकि यहाँ पे आपका force of adhesion and adhesion and को कंसीडर करा जाता है, है ना, आर कंसीडर्ड। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो बहुत ही बेसिक सवाल है, अगर इसमें ज़्यादा आपको तामझाम लगे भाई ऐसा क्यों वैसा क्यों, तो बस याद रखना, अगर आपसे कोई पूछ ले बोलना सीधा force of adhesion and cohesion यहाँ पे कंसीडर करे जाते हैं, इसलिए जो angle of contact of liquid with solid है वो इन्हीं सिर्फ सॉलिड एंड लिक्विड पे डिपेंड करता है। तो ये बहुत रेयर क्वेश्चन है, बट अगर आ गया तो ये थ्योरेटिकल सवाल है, कभी कभी पूछ लिया जाए, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन मान के, तो फर्स्ट मत जाना, ये लिख के आना। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है कि what's the force required to take away a flat plate of radius ten centimetre from the surface of water if surface tension of water is seventy two newton over minus three newton per metre. यहाँ पे आपको सरफेस टेंशन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। सरफेस टेंशन क्या होता है, that is force upon length. कितना यहाँ पे उसने length, force per unit length हो गया। सरफेस टेंशन आपको ऑलरेडी गिवन है, आपको फोर्स निकालना है, that will be surface into L, surface tension into length. Surface tension कितना है, seventy two into ten power minus three. Length अगर प्लेट है तो टू पाई आर सर्कमफ्रेंस हो जाएगा, that is two pi into R. सब वैल्यूज आपको ऑलरेडी गिवन है, तो seventy two into ten power minus three into two into three point one four into radius आपको गिवन है टेन सेंटीमीटर्स, इसको आप मीटर्स में कर लो, टेन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। इसका जो आपका आंसर निकल के आएगा वो आएगा four point five into ten power minus two newtons. तो ये आपका फोर्स निकल के आ जाएगा इस फॉर्मूले से। बहुत ही आसान सा बेसिक सा फॉर्मूला था, आपको सरफेस टेंशन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ये आपके लिए एक बहुत प्यारा सा होमवर्क है, क्योंकि हर एक न्यूमेरिकल सीरीज में आपको एक होमवर्क मिलता है, तो ये आपके लिए होमवर्क है। इसका जो आंसर है आप फटाफट से कमेंट्स में सेक्शन में बता दो, मैं आपका वेट कर रहा हूँ। डेफिनेटली हम आपको रिस्पॉन्ड करने की कोशिश करेंगे, हम रिएक्ट करेंगे आपके आंसर्स पे। तो फिर से आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स में लिख के बताओ। बस एक बार क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दूँ कि सरफेस टेंशन गिवन है आपको जीरो पॉइंट जीरो फाइव न्यूटन, तो आपको वर्क डन बताना है कितना वर्क डन लगेगा एक सोप बबल को फॉर्म करने में जिसका सरफेस एरिया एट्टी सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो वर्क डन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, फिर आप इसको सॉल्व आसानी से कर लोगे। होमवर्क के बाकी हिंट मैं आपको ज्यादा नहीं दूंगा, कमेंट्स में फटाफट से बताओ इसका आंसर क्या है। अगला क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि when a large bubble rises from the bottom of the lake to the surface, यहाँ पे लार्ज बबल यहाँ पे बॉटम ऑफ द जो लेक है उस सरफेस पे आ गया, उसका जो रेडियस है वो ट्रिपल हो जाता है। If atmospheric pressure is equal to that of the column of water height H, then the depth of the lake H is small h, यहाँ पे डेप्थ आपको निकालनी है कितनी है, और आपसे जो कैपिटल एच गिवन है वो है if atmospheric pressure is equal to that of column of the water height. ठीक है, आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो इक्वल है that, that of the column of the water height. तो ठीक है, column of the water height आपको कैपिटल एच गिवन है, एंड यहाँ पे depth of the lake small h निकालनी है आपको। तो यहाँ पे आप रिलेशन आपको पता है already, P one is equals to P two V two आप सॉल्व करने की कोशिश करोगे। एंड यहाँ पे आपको पता है प्रेशर क्या होता है, रो जी एच होएगा। तो रो जी पहले आप क्या कंसिडर करोगे, H capital H plus depth small h, इन दोनों को कंसिडर एक साथ करोगे, स्मॉल एच।
into V V कितना होता है? Four by three pi base हम बेस की बात कर रहे हैं बेस ऑफ द लेक पे, तो इसमें तो आप आपकी स्मॉल आर क्यूब ही है। और पी टू कितना होगा? रो जी, अब यहाँ पे आपके सरफेस पे आ गया है तो कैपिटल एच लेके चलेंगे, इंटू वॉल्यूम कितना होगा? फोर बाई थ्री पाई, अब यहाँ पे ट्रिपल हो गया है तो आपका थ्री आर का होल क्यूब हो जाएगा, ठीक है। ये दो बात समझ गए आप, इन दोनों को आप कैलकुलेट करोगे, बस यहाँ से रो जी रो जी कट जाएगा, दैट विल बी, और फिर तो ये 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 और ये भी कट जाएगा, three three nine three twenty seven हो जाएगा वहाँ पे। तो H plus H is equals to H into twenty seven, और यहाँ से आप एच की वैल्यू निकालोगे, दैट विल बी आपका आ जाएगा twenty six time of capital H, ठीक है। तो बस आपको अगर ये क्वेश्चन पता होती तो आप इसी क्वेश्चन के हेल्प से ये निकाल सकते थे। बेस पे बॉटम ऑफ द लेक और फिर सरफेस पे आगे ट्रिपल हो गई, जो कि हमने यहाँ पे ट्रिपल कर दिया, थ्री आर का होल क्यूब कर दिया, नाइन ट्वेंटी सेवन, आर से आर कट गया, एच कैपिटल एच पे small H equals to H capital H into twenty seven, और यहाँ से स्मॉल एच की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी सिक्स इंटू एच टाइम्स, ठीक है। ये आपकी डेप्थ, ठीक है। तो यहाँ से इसको हम कर देते हैं ऐसे, ओके। लास्ट क्वेश्चन हमारी इस वीडियो का, तो यहाँ पे अलॉन्ग अ स्ट्रीम लाइन आपसे पूछा है, तो the velocity of a fluid particle remains constant, अच्छा ठीक है, the velocity of all the fluid particles crossing a given position, हाँ तो यही बिल्कुल आपका करेक्ट ऑप्शन बी है, बाकी पढ़ने की हमें जरूरत है नहीं। The velocity of all the fluid particles crossing a given position, किसी भी गिवन पोजीशन पे वहाँ पे जितने पार्टिकल्स यहाँ पे फ्लूइड पार्टिकल्स की जो वेलोसिटी है किसी भी पर्टिकुलर पोजीशन पे स्ट्रीम लाइन फ्लो में वो कांस्टेंट रहती है। तो बाकी कुछ पढ़ने का मतलब है नहीं। जैसी वाला क्वेश्चन है ये जस्ट एक बेसिक है, बेसिक कंसेप्ट है, आपको पता होना चाहिए ऑलरेडी कि भाई वेलोसिटी है, स्ट्रीम लाइन फ्लो की हम बात कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर पोजीशन में velocity of all the fluid particles constant रहती है, ठीक है। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। आई होप कि आपको ये वाला Numericals वाली सीरीज पसंद आई हो। एंड जी आपको जो मैंने होमवर्क दिया है फटाफट से कॉमेंट सेक्शन में बता दो उसका आंसर क्या है। English World के यहाँ पे आप टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करना ना भूलें, वो सब्सक्राइब करना ना भूलें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, और साथ साथ English World के Instagram को भी आप फॉलो कर लें, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है हमने। मैंने Instagram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको भी आप फॉलो कर सकते हो। इसके जो नोट्स हैं, जो Numericals हैं आपको सामने आपको दिख रहे हैं, आपको जो मैंने PDF यूज़ करी है वो आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल सकती है हमारे English World ऐप पे। साथ साथ हमारी वेबसाइट जो अभी लॉन्च हो जाएगी उसका भी जो जैसी लिंक आएगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ही आपको अपडेट कर दूंगा। और बाकी आप यहाँ पे कैसे कैसे एक्सेस कर सकते हो अपनी इस PDF को, उसका जो पूरा प्रोसीजर है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके आप पढ़ सकते हो, ठीक है। Thank you watching this video. Numerical वाली सीरीज अच्छी जा रही है, ऐसी सारे चैप्टर्स की Numericals लाने की कोशिश करूंगा। ट्वेंटी मिनट revision सीरीज ऑलरेडी आ चुकी है, Numericals बचे हुए वो आपको मैं डाल दूंगा। Thank you watching this video. जब तक स्टे गुड बाय, बाय बाय, मिलते हैं एक नेक्स्ट न्यूमेरिकल वाली वीडियो में।